हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। स्वागत है आपका आपके YouTube channel exam job hub में। तो दोस्तों आज ये वीडियो होने वाली है Delhi subordinate service selection board यानी कि DSSSB की तरफ से जो वैकेंसीज आई हैं उनके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि क्या क्या इनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और एज लिमिट क्या होने वाली है, फ़ीस क्या होने वाली है, सब कुछ आपको इसी वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम आपका ना वेस्ट करते हुए सबसे पहले हम इंपॉर्टेंट डेट्स की बात को जान लेते हैं कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट डेट्स होने वाली हैं। तो एप्लीकेशन इसके जो 20 तारीख से जो स्टार्ट हो चुके हैं, लास्ट डेट है 9/5/2022, यानी कि 9 मई इसकी जो लास्ट डेट होने वाली है। और फीस की भी जो लास्ट डेट है वो भी 9/5/2022 इसकी जो लास्ट डेट होने वाली है। तो गाइज़ थोड़े ही दिन का आपको जहाँ पे समय मिला है फॉर्म को फिलअप करने का, तो आप जल्दी से इन फॉर्म को फिलअप कर लीजिएगा। तो दोस्तों ये फॉर्म ऑल ओवर इंडिया के मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट इसको भर सकते हैं। और जो इसमें अब अभी मैं जो क्वालिफिकेशन बताने वाला हूं, अगर आप भी उन क्वालिफिकेशन को जो पार करते हैं तो प्लीज़ इस फॉर्म को ज़रूर फिलअप कीजिएगा। तो उसके बाद हम एप्लीकेशन फ़ी की जहां पे बात करते हैं तो एप्लीकेशन फ़ीस होने वाली है जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपये फ़ीस होने वाली है। एसएसटी और ऑल फीमेल कैंडिडेट यानी कि फीमेल कैंडिडेट किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करता हो उनके लिए जहाँ पे कोई भी फ़ीस नहीं होने वाली। जो फ़ीस है आप ऑनलाइन मोड के द्वारा जहाँ पे जमा करवा सकते हैं। तो एज लिमिट की बात करते हैं तो इसमें आपकी एज लिमिट 18 साल यानी कि कम से कम 18 साल आपकी एज लिमिट होनी चाहिए और मैक्सिमम एज आपकी 27 साल या 35 साल हो होनी चाहिए। इसका मतलब ये है कि जहाँ पे आपको रिलैक्सेशन भी मिल रही है 5 सालों के लिए, E W S ex serviceman जो होते हैं उनको जहाँ एज में छूट भी मिल रही है। तो दोस्तों आप इनको अपने हिसाब से चेक करके ही फॉर्म को फिलअप कीजिएगा। तो आपको एक्स्ट्रा एज रूल भी मिलेगी, मैंने पहले ही आपको जहाँ पे बता दिया है। अभी वैकेंसी की बात करते हैं तो जहाँ पे 168 वैकेंसी आई है, तो जहाँ पे वैकेंसीज थोड़ी कम है, जो मैंने पहले भी आपको कई बार वीडियो में बताया होगा कि वैकेंसीज मैटर नहीं करती, आपकी जो प्रिपेरेशन है जो वो मैटर करती है कि आपने किस एग्ज़ाम के लिए कितने जो प्रेपरेशन की है ताकि जो आपकी सिलेक्शन अच्छे तरीके से हो पाए। तो दोस्तों उसके बाद जहाँ पे पोस्ट की बात करते हैं और जहाँ पे इन वैकेंसीज़ के बारे में आपको एक बात तो और क्लियर कर देता हूँ कि ये वैकेंसीज़ थोड़ा लंबा चलती है, यानी कि इनका एग्ज़ाम बहुत ही ज़्यादा लेट होता है कभी-कभी, और इनमें जो पोस्ट कोड होती हैं वो इस आधार में होती है, यानी कि जो आपकी पोस्ट नेम है उसके पास ही आपका जो पोस्ट कोड भी होगा। तो आप पोस्ट कोड के आधार के वे ऊपर ही अपना जो फॉर्म को फिलअप कीजिएगा। तो आप देख सकते हैं कि सबसे पहली जो पोस्ट का नेम है असिस्टेंट आर्चिविस्ट ग्रेड वन, जहाँ पे उसकी जो पोस्ट का नेम है और ग्रेड है, कोड है इसका zero one twenty twenty two, जहाँ पे इसका जो ग्रेड कोड होने वाला है। तो, तो टोटल वैकेंसी इसमें जो छः आई हैं और इसमें जो क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा, इसमें diploma in archivist keeping from the National Archives of India, यानी कि आपने ये डिप्लोमा जहाँ पे किया होना चाहिए।
तो जल्दी से मैं आपको इसकी जो सारी डिटेल है वो दे देता हूँ। तो आपको जहाँ पे मैनेजर की भी पोस्ट मिल जाएगी सिविल में, शिफ्ट इंचार्ज, जहाँ पे ये भी आपको बता रहा हूँ कि जहाँ पे टेंथ पास प्लस आईटीआई के लिए भी जहाँ पे वैकेंसीज आई हैं। तो जहाँ पे ये नहीं मैं बोल रहा कि जहाँ पे अकेले सिर्फ टेंथ पास के लिए वैकेंसी है, जहाँ पे आपके पास टेंथ प्लस आईटीआई भी होनी चाहिए। तो आप मैकेनिकल की पोस्ट आई है, इसमें बीटेक इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आपने की होनी चाहिए। Manager, protection officer, deputy manager, manager, filter supervisor, जिस सब आप पोस्ट को चेक कर सकते हैं। फॉर्म को फिलअप करने से पहले सबसे पहले आपको जहाँ पे नोटिफिकेशन को रीड आउट करना है, उसके बाद ही आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी हम जो फॉर्म को फिलअप करते हैं, तो फॉर्म को फिलअप करने के लिए लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्लिक करके आप सीधा फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी जहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ, फ़ोन से ही फॉर्म को जो फिलअप कर रहा हूँ। तो ऐसे आपको जो टैप करने के बाद एक नया जो पेज दिखाई देगा, जहाँ पे एक नई जो पेज ओपन हुआ है, इसका नाम है ओरस, यानी कि ऑनलाइन एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन सिस्टम, जो दिल्ली सबऑर्डिनेट सर्विस के द्वारा जो कंडक्ट करवाया जाता है। तो दोस्तों ऐसे आपको वेबसाइट दिखाई देगी। सबसे पहले आपको जहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना है अपने आप को, अगर आपने पहले इसका कभी फॉर्म नहीं फिलअप किया तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन जहाँ पे करना होगा। उसके बाद ही फॉर्म को जहाँ पे साइन इन करके, जहाँ पे लॉगिन करके आप जो फॉर्म को फिलअप करना है। तो जहाँ पे रजिस्ट्रेशन नहीं करने वाला हूँ, रजिस्ट्रेशन में जो बेसिक डिटेल है वो ही सिर्फ आपको जहाँ पे फिलअप करने वाली है होंगी। तो अभी मैं जहाँ पे सीधा फॉर्म को फिलअप कर रहा हूँ। अगर आपको रजिस्ट्रेशन करने में कोई भी दिक्कत आ रही है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेरे से पूछ सकते हैं, मैं उसका जल्द ही आपको रिप्लाई कर दूंगा। तो चलिए फॉर्म को फिलअप करते हैं। तो ध्यान दीजिए कि जहाँ पे सिर्फ मैं रजिस्ट्रेशन के बाद वाला जो काम, जो फॉर्म फिलअप कर रहा हूँ, तो जहाँ पे क्लिक करते हैं तो रजिस्ट्रेशन के बाद आपको एक ऐसा पेज दिखाई देगा, आपको रजिस्ट्रेशन आईडी आपकी जहाँ पे मिल जाएगी। उसके बाद जहाँ पे आपको थोड़ी सी डिटेल फिलअप करनी होगी साइन इन करने के लिए, साइन इन ही डिटेल को जहाँ पे फिलअप करना होगा। तो चलिए साइन इन करते हैं। तो दोस्तों साइन इन करने के लिए आपको जहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखनी होगी सबसे ऊपर। उसके बाद जहाँ पे आपको टेंथ का रोल नंबर लिखना होगा। उसके बाद टेंथ के जो आपने कब पास की है वो भी लिखना होगा, ईयर लिखना होगा। उसके बाद पासवर्ड आपने जहाँ पे लिखना, उसके बाद आपको जहाँ पे नीचे कैप्चा को लिख देना है और साइन इन पे क्लिक कर देना है। साइन इन पे क्लिक करने के बाद आपको ऐसा जो इंटरफेस दिखाई देगा, इसमें आपको जहाँ पे एप्लीकेशन फॉर न्यू, जहाँ अप्लाई फॉर न्यू एप्लीकेशन पे क्लिक कर देना होगा। इसके बाद जहाँ पे जो भी एप्लीकेशन जहाँ पे निकली होगी, फॉर्म फिलअप होने वाले होंगे, वो सभी जहाँ पे आ जाएंगे। तो आपने जिस भी कैटेगरी से फॉर्म को फिलअप करना है उसको जहाँ पे आपने चूज़ कर लेना है। तो सबसे पहले जहाँ पे मैं सभी जो फॉर्म है एक जैसे ही फॉर्म फिलअप होंगे, बस आपकी जो डिटेल है वो अलग-अलग फिलअप होगी। तो जहाँ पे मैं पोस्ट को जहाँ पे सिलेक्ट करने वाला हूँ, मैनेजर जो जहाँ पे आया था मैकेनिकल वाला, तो उसको जहाँ पे मैंने सिलेक्ट कर लिया है। सिलेक्ट करने के बाद हमारे पास एक नया जो पेज ओपन हो जाएगा। इसमें हमने जहाँ पे अपनी जो और डिटेल, बेसिक डिटेल है उसको फिलअप करना है।
तो दोस्तों इसमें आपको यहाँ पे अपनी मदर का नाम, बाकी डिटेल पहले से फिल होगी जब आपने रजिस्ट्रेशन किया होगा। उसके बाद आपने अपना एड्रेस और आपने अगर आप एस सी या ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं एसटी से, तो आपको जहाँ पे सब कैटेगरी जो होती है उसको लिखना होगा। उसके बाद इशूइंग अथॉरिटी कौन होगी और कौन से ये आपको स्टेट से जो सर्टिफिकेट मिला है और साथ में आपको सर्टिफिकेट नंबर जहाँ पे आप फिलअप करना होगा। उसके बाद आप जहाँ पे अगर आप एक्स सर्विस मैन है तो आप जहाँ पे टिक लगा सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे ब्लैंक को छोड़ के आप सेव एंड नेक्स्ट को यहाँ पे कर सकते हैं। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको जो एक नया पेज दिखाई देगा, इसमें सिर्फ आपको अपनी जो फ़ोटो है उसको जहाँ पे अपलोड करना है और अपने डॉक्यूमेंट को। तो चलिए जहाँ पे हम सभी डॉक्यूमेंट को अपलोड करते हैं।
तो मैंने जहाँ पे अभी फ़ोटो और साइन को अपलोड कर दिया है। आप साथ साथ में डायमेंशन भी चेक कर सकते हैं कि कितनी डायमेंशन में होना चाहिए। तो अभी हम जहाँ पे अपना लेफ़्ट थंब जहाँ पे अपलोड करने वाले हैं, तो लेफ्ट इसको अपलोड करने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि पेंट में आपको कैसे इसका जो साइज़ बनाना होता है। तो आपको जहाँ पे रिसाइज़ पे क्लिक करना है और जहाँ पे आपको जो पिक्सल है इसके उसको जहाँ पे सेट करना है, जितना इन्होंने जहाँ पे मेंशन किया है, जो इसकी हॉरिजॉन्टल जो विड्थ है 110 और वर्टिकल 140 होनी चाहिए। तो इसी आधार पे आपको जहाँ पे इनकी जो साइज़ है उसको पूरा मेंटेन करके तभी आपका जो डॉक्यूमेंट है वो अपलोड हो पाएंगे। इसके बगैर आपके अगर एक भी आपके डायमेंशन आगे पीछे हुई तो आपके जो डॉक्यूमेंट है वो अपलोड नहीं होंगे। तो दोस्तों अभी आपको यहाँ पे मैंने लेफ़्ट थंब और राइट थंब को जहाँ पे मैंने अपलोड करके बता दिया है। अगर फिर भी आपका जो साइज़ ना बने तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप मेरे से पूछ सकते हैं, मैं इसका जल्दी आपको रिप्लाई कर दूंगा। इसके बाद जहाँ पे हम नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको एक जो नया पेज दिखाई देगा, इसमें आपने अपनी जो क्वालिफिकेशन की डिटेल है उसको जहाँ पे फिलअप करना है। तो फिलअप कैसे करेंगे, आपको जहाँ पे अपनी जो ग्रेजुएशन की सिर्फ डिग्री है उसको जहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो सिलेक्ट करने के बाद आपके जहाँ पे बिजली जो बैचलर डिग्री है वो मैकेनिकल की आ जाएगी, उसको सिलेक्ट कर लेना है। परसेंटेज लिख देंगे कि कौन से बोर्ड और स्टेट से आपने जहाँ पे डिग्री की है उसको जहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद पासिंग ईयर भी जहाँ पे हम लिख देंगे कि कौन सी ईयर में हमने डिग्री पास की है। उसके बाद हम इस डिटेल को जहाँ पे फिल कर देंगे और जहाँ पे do you want finally save, जहाँ पे सेव का ऑप्शन आ जाएगा। तो सेव करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो हमारा डाटा जहाँ पे ग्रेजुएशन वाला जो सेव हो गया है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद हमारे पास एक जो नया पेज जो हमको दिखाई देगा। तो जहाँ पे हमारा जो नया पेज जो आ चुका है, इसमें हमने जो डिटेल फिलअप की है उसका प्रीव्यू आ चुका है। तो उसको जहाँ पे डेक्लेरेशन को क्लिक करने के बाद दो बार, उसके बाद सबमिट फाइनल तो क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप जहाँ पे चेक कर सकते हैं जो एप्लीकेशन पोस्ट मैनेजर जो मैकेनिकल की है उसको जहाँ पे सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। तो दोस्तों आप इसको क्रॉस चेक करने के लिए कि हमारा फॉर्म सबमिट हुआ है या नहीं, तो इसको चेक करने के लिए आपको जहाँ पे स्टेटस पे क्लिक करना होगा। स्टेटस पे क्लिक करने के बाद आपको जहाँ पे पोस्ट को सिलेक्ट करना होगा मैकेनिकल की जो आपने फिल की थी। उसके बाद जहाँ पे सबमिट कर देना है, यानी कि आपका जो एप्लीकेशन डेट सबमिट है वो आ चुकी है और एप्लीकेशन नंबर भी आ चुका है और आपके मोबाइल और ईमेल पे भी आपको जो मैसेज आ चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करिए इस चैनल को। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। Thanks for watching. मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, जय भीम।